नमस्कार, फुदी तिरापी में आप लोगों का स्वागत है, आज मैं केरला स्टाइल पका आम का करी बनाने जा रही हूं, आइए चलते हैं करी बनाने केरला स्टाइल यलो कुकुम्बर और पका आम का करी बनाने के लिए हमें चाहिए, एक मद्य माकार का यलो कुकुम्बर, चार से पांच मद्य माकार का पका आम, एक बड़ा चमत जीरा, एक पैकेट कटा दही, एक नारियल, चार हरी मिर्च, अवश्यक्ता अनुसार नमक और पानी, एक चमच हल्वी पोड़, दो चमच लाल मिर्च पोड़, गूड, करेपत्ती अवश्यक्ता अनुसार, और टेंपरिंग के लिए, राई, सुखे लाल मिर्च और मेती दाना, यलो कुकुमबर को मैंने ऐसे चोटे-चोटे आकार में खाट दिया है, और आम कभी छिलका निकाल कर, अभी गुटली सहीत हम करी बनाएंगे, कुकर में यलो कुकुमबर और आम को डाल दिया का, इसमें लाल मिर्च पॉडर, हल्दी और नमग डाल कर, दो ग्लास पानी में से मैं दो विजल आने तक पकाऊंगी, नारियल, जीरा और हरी मिर्च को मैंने महिं पीज दिया है, आम और कुकुमबर अच्छी तरह से पक गिया है, अब इसमें मैं दही डाल रही हूँ, इसमें और थोड़े दिर पकाऊंगी, दही के साथ मेंगर अच्छी तरह से पक गिया है, अब इसमें मैं नारियल, जीरा का पेस्ट डालूँगी, मैं थोड़ा गूर भी डाल रही हूँ, और करी पती, कुकुमबर और आम का करी रेडी हो गया है, अब इसको मैं टेम्परिंग करूँगी, यलो कुकुमबर और पका आम का करी बनके रेडी हो गया है, यह आप चावल के साथ खा सकते हैं, बहुत ही स्वादिश्ट वने हैं, थोड़ा मीटा भी है, मैंने गूर डाला है, आम का खटापन भी है, बहुत स्वादिश्ट है, आप लोग जरू ट्राइ कीजिए। आप लोग जरू ट्राइ कीजिए।